हाँ आप सब लोग मेरे गुड बच्चो चलिए आज आज हमें एक्सरसाइज 5.5 के कोस्चन नमर 16 से कंटिनू करते हैं वन से लेके 15 तक अलेडी में आपको बता चुका हूँ ठीक है तो चलिए बच्चो चलिए बच्चो यह कोस्चन है और हमें क्या करना है इसको डिफरेंसियेट करना है और उसके बच्चो में क्या निकाला है देखो यह लिखा है f-1 इसका मतलब dy by dx यह लिख रहा है इसका मतलब होता है dy by dx ठीक है आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो दोनों का मतलब सेंट दूसे में clear तो हमें क्या निकाला है f-1 मतलब x की डिखा पर इसकी डिखा पर इसकी value निकाल लिए है ठीक है चलिए अच्छा solve करते हैं तो बच्चो कैसे करेंगे solve देखो यह में एक function दिया हुगा है ठीक है जैसे देखो या तो हम question को ऐसे लिख देते है y is over 2 लिख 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 पड़ेगा क्यों देखिए यह सब multiply में है और याद कीजिए जब सब multiply में होते हैं तो लॉक से करते थे हम लोग यारा है ना तो चलिए इसको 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 होते हैं तो हम यहां पर क्या लिखेंगे सबसे पहले taking log both side ठीक है अच्छो तो जैसे हम लोग लेंगे तो यह हो जा गई है log fx ठीक है ना अच्छा यहां मेरे लेते हैं log 1 plus x 1 plus x square 1 plus x की पावर 4 1 plus x की पावर 8 ठीक है नहीं अच्छा आप देखो चोनम क्या करेंगे इसका differentiate करेंगे लेकिंद डिफेरेंसियेट करने से पहले यार कीजिए हम इसमें इसमें लोग की प्रॉपर्टी लात है याद है ना लॉग किया है ऐसा मुल्टीप्लाइ में तो सब प्लस में होना आता था याद है किया है भाई लॉग में अलग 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 कर लेते हैं ठीक है ना दोस्तों ऐसे रिख लेते हैं log f of x is equal to log 1 plus x ठीक याद आ रहा ना फिर ही क्या हो जाएगा log 1 plus x square फिरक 1 plus x की पावर 8 ठीक है याद रहा है अच्छा आप देखो बच्चो आप हम ट्या करेंगे differentiate करते हैं इसको ठीक है तो differentiate both side with respect to x ठीक तो बच्चो देखो याद करो जब y होता था जैसे याद को ध्यांस लेको ऐसे होता था log y और इसका d y d x करना होता तो क्या होता था याद कर इसको जम डिफिरेंसियल करते हैं तो ऐसे लिखते हैं 1 upon y d y by dx ठीक बात समझ रही अच्छा आप यहाँ पर y की जगहाँ पर fx तो कितना हो जाएगा 1 upon fx और d y by dx की रहेगा पिचार रहेगा f dash x मैंने भी बताया ना इसका मतलब d y by dx है ठीक है ना तो जब हम इसका डिफ on fx और यहाँ भी कितना रहेगा f dash x ठीक है अच्छा इसी पर दूब बच्छो इसका करें में डिवेड इस तो कितना रहेगा log 1 plus x का हमने सीखा है तो यह कितना हो जाएगा 1 upon 1 plus x और फेर से बच्छो भाई 1 ता करोगा तो 0 और x ता करोगा 1 तो 1 तो 1 तो 1 तो 1 ही रहेगा चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर आते हैं अब इसमें लिचो यह क्या बोला है log 1 plus x square तो इसका करें में तो कितना रहेगा 1 upon 1 plus x square 1 कर 0 और x square के डिवेट x और दुबारा से तो कितना रहेगा 2x ठीक है ना तो यहाँ पर लिख लेते हैं 2x फिल प्लस यहाँ पर आते हैं 4x cube ठीक है ना बात समाज में आ रहे हैं फिर यहाँ पर आते हैं इसको कितना जायाएगा 1 upon 1 plus x की पावर 8 ठीक है ना x की पावर 8 होगे और फिर x की पावर 8 करें तो कितना रहेगा 8 x की पावर 7 ठीक है ना यह समझ माया अच्छा आप बिख लुच्चो इसको आ में सॉल प है ना f dash x निकाला है तो देखो कैसे निकलेगा f dash x इसका नतला डिवेड इस इस इपर दो तो यह इधर आ जाएगा भाई 1 upon f x है तो f x इधर आ जाएगा तो ऐसे हो जाएगा यह f x और यह पूरा as it is ऐसे लिग दीजिए 1 upon 1 plus x plus 2 x upon 1 plus x square plus 4 x cube upon 1 plus x की पावर 4 plus 8 x की पावर 7 x की पावर 7 upon 1 plus x की पावर 8 ठीक है इत्ती बात समझे पावर दी ठीक है चलिए अच्छा इसको पापी कीजिए आमें बढ़ते हैं अब देखे बच्छो क्या जर्वन में यहां पर देखो बच्छो ध्यान से की f x आया है तो इसकी वेल्व कितनी थी इसकी वेल्व ध्यान स सकते हैं आया ना लिख सकते हैं अच्छा बच्छो यह अब लाइटा बच्छों f dash x is equal to f x f x की वेल्व यह पूरी लिख रेते हैं 1 plus x 1 plus x square 1 plus x की पावर 4 1 plus x की पावर 8 ठीक है फिर यह पूरा तो उसको लेख लो 1 upon 1 plus x plus 2x upon 1 plus x square plus 4x cube upon 1 plus x की पावर 4 plus 8x की पावर 7 upon 1 plus x की पावर 8 ठीक है इतना आ गया अब अब अच्छो यह तो इसका क्या हो गया है हमने डिवाइड इस कर लिया ठीक उसके बाद में क्या करना है f dash 1 की भी वेल्व निकाल लिए है तो बच्छों लोगो f dash x की वेल्व यह है हमें क इसकाली f dash 1 की तो जहां x है बहां बना गया देखो दियां से जहां x है बहां ugand बना गया तो यहां जहां x है बहां है कितना लिखना है ठीक है ना चले यहां पे आते हैं 2 x 1 1 plus 1 का square यहां पे आते हैं 4 x 1 का cube 1 plus 1 की power 4 यहां पे आते हैं 8 x 1 की power 7 1 plus 1 की power 8 इतना समझ भाए है जहां जहां पर x है वहां वहां मैंने 1 को उठ कर दिया है ठीक है अब अब दो करना कुछ नहीं है आप इसको सिर्फ स्वाल्व करने है तो आप इसको स्वाल्व करोंगे तो कितना है तो यह तो बहुत आसान हो गया ठीक है न अच्छा यहां पे आते हैं 1 1 plus 1 2 plus यह कितना हो गया 2 और 1 plus 1 2 यहां पे आते हैं 4 x 1 4 और यह भी हो गया 2 यह 8 x 1 8 और यह भी 1 plus 1 2 clear ए तो फिर यहां पे आते हैं पर चो यह कितना हो गया एफ-1 2 2s आ 4 2s आ 8 2s 16 ठीक है न यहां पर 2 से 2 cut इसको cut किया तो 2 मिला इसको cut किया तो 4 मिला तो यह कितना हो गया दर 2 हो गया और यह 1 हो गया 1 plus 2 plus 4 तो 4 2 6 6 1 7 और 7 में अधा और एंडिकल तो कितना हो गया सारे साथ ना तो सारे साथ को मैसे ले सकते हैं 15 of 1 2 नहीं इसको सब्सक्राइब करें आएगा अब 2 से आप इसको cut करो तो 8 मिलिया और 15 निट्जा 15 निट्जा 120 तो इसकी विल्व कितनी आ गई 120 आ गई बात समझ गया है इच्छे से clear वा आप चलिए नेस्ट कोशन पर आता है इसको पॉपिकल लेजा आपकट आपकट 70 नमबर कुशन देखते हैं दोसको इसमें भी देखो चो क्या करना है इसको तीन तरीके से solve करना है ठीक है आपकी बुक में देखिए दिया हुआ है पहला तहा गया है कि इसको product rule लगा के solve करो ठीक है ना फिर दूसरे में तहा गया है इसको single polynomial बना के solve करना है और third में फिर जो लोकरिथर्म से करना है मतलत लोगर्द करना है ठीक है तो चलिए सबसे पहला केतीब लगाएं में इसको product rule से कैसे होता समस्थे हैं देखो चो product rule तो पनता है और ऒजेको यह आपका first function हो गया यह और second function ने तो देखिए first क्या है है अमें लगाना है product rule प्रोडक्ट रूल लगाके करना है ठीक अच्छा अब देखो कैसे करना है सबसे में उसको लिए लोगो है ना यहां लेते हैं यहांपे लिख लेजे लेट y is over to x square minus 5x plus 8 and x cube plus 7x plus 9 ठीक है बच्छों? अच्छा अब हमें यह जरना बच्छों उसमें प्रोडेक्ट रू लगाना है तो यहाँ पे लिख लेते हैं differentiate both side with respect to x ठीक है ना? चलिए तो यह तो ऐसे होना है बच्छों dy by dx clear है? कितना होगया? dy by dx अच्छा इसमें क्या करेंगे प्रोडेक्ट रूटेक्ट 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 रहता था first function जो यह first function होगया plus dy by dx first function dy by dx second function dy by dx second function x cube plus 7x plus 9 ठीक है ना? फिर plus second function तो second function क्या है? x cube यहापर लिख लेते हैं x cube plus 7x plus 9 and dy by dx first function first function होगया तो अच्छो x square minus 5x plus 8 ठीक है ना? अब देखो बच्छो अगर इसका डिवाइड इस करेंगे कितना हैगा? अब देखो x cube का 3x square इसका दोरोगे तो ऐसे आएगा? 3x square और 7x का तो 7 होजाएगा और 9 का दो होजाएगा 0 ठीक? तो इसका डिवाइड इस कितना हैगा? 3x square plus 7 तो चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं क्या हैगा? 3x square 3x square plus 7 ठीक? चलिए फिर यहाँ पर आते हैं अच्छो इसमें देखिए इसका डिवाइड इस करेंगे? x square minus 5x का बच्चो x square का तो 2x होगा और minus 5x का minus 5 5 आते हैं का दो 0 होगा तो इसका डिवाइड इस इतना है 2x minus 5 चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं 2x minus 5 ठीक है ना? समझ रहाएगा? अच्छा देखो बच्चो अब क्या दरना है? इसको dy by dx अब देखो इसको इसको multiply करो एक value आईगी इसको multiply करो एक value आईगी फिर उनको जो भी जोड़ना नटाना है वो कर देखो चलिए तो देखो बच्चो सबसे पहले क्या करेंगे x square का इन दोरों से multiply होगा देखो यह दिख रहे? बात को सुन तो जाहाँ पे यह x square यहिस से multiply होगा फिर यही से multiply होगा इसी तरह से फिर 5x का इस से होगा फिर इस से होगा फिर 8 का इस से होगा फिर इस से ओगा there nahnah ज्यादा एक नहीं इन सब से होगा यह अजीर आपको मोन ने 8th 9th में किया होगा अच्छे से सॉल्फ करना doctr तो आता ही होगा, है ना, चले, तो solve कर लेते है बच्छो, तो देखो, x square का इस से किया, x square का 3x square से, तो कितना आएगा, 3x की power 4, ठीक, फिर x square का 7 से किया बच्छो, तो कितना आया, 7x square, फिर minus 5x से करो, तो minus 5 into 3, minus 15 x q, फिर minus 5 into 7, तो 7, 5, 0 to 35 होता है, तो यह तो हो गया, 35x, फिर 8 से करते बच्छो, तो 8 से करेंगे, तो 8, 3, 0 to 24, x square, 8 into 7 करेंगे, तो यह आएगा, 56, clear है, अच्छा, आपर बच्छो, यहाँ पर देखो, यह भी, जैसा यह किया मैंने, बैसे यह बहुत तीनों, यह तीनों इंगों से multiply हो, तो x cube का 2 से करो, 2x से, तो कितना आएगा, 2x की पार 4, फिर x cube का 5 से किया, तो कितना आएगा, minus 5x cube, फिर यह तो हो गया, अब 7th x से करते हैं, तो देखो 7 to 0, 14x square है, ना, दोनों जों का x है, फिर 7 to 0, 35x, ठीक, अब 9 करेंगों से करेंगे, तो 9 to 0, यहाँ बहुत लेते हैं, 9 to 0, 18x, और 9 to 0, 45, ठीक, अब बच्छो, तो जो एक जैसे है, ना, जो भाई-बाई है, उनको एक पास कर लो, तो देखो, कौन-कौन से इस में भाई-बाई है, ना, तो देखो, यह बाई है, और यह बाई है, है ना, x ही पावर फोर, यहां भी पावर फोर, तो 3 और तो यह तो हो गया, 5x ही पावर फोर, अब एक यह रहा और एक यह रहा तो दोनों को इन तीनों को जो एड़ करते हैं तो 7 और 24, 31 हो गया, और 31 प्लस 14, 31 प्लस 14, तो 4 एक 5 और 3 एक 4, 45 आ गया, तो यह बच्छो हो गया, 45 X स्क्राइब, अब उसके बाद में सिर्फ X वाले रीट थे हैं, तो X वाले का है बच्छो बेख एक यह रहा, माइनस का 35 X, ठीक है, एक यह भी रहा, डेको, माइनस का 35 X, ठीक है, और कहीं X है, एक यह रहा, प्लस का 18 X, और कहीं पिए लिगला आपको एकस, एकस, शुर्फ एकस आया हो, और कहीं, और कहीं नहीं है. ठीक न, इसना है, चलिए इसको solve करते हैं, बच्चों दोगों, यह तो minus minus plus हो लाएगा, हाईगा, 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 तो minus minus plus यह तो ऐसे हो लाएगा 70x minus का, अब उसमें आप 18 minus का हो, तो कितना है तो यह माइनस का 52 एक्स तो यह तो हो गया 11 माइनस को तो यह आपका आ गया क्या आ गया दी वाई वाई दी एक्स क्लियर तो यह हमने कैसे किया अब देखो सेव तो सेव ज़ए आनसर आएगा हम किससे करेंगे एक सिंगल पॉलिणोमिल बना के करेंगे ठीक है ना चलिए इसको पापी कर लिजेगा अब देखो बच्छुट सिंगल पॉलिणोमिल कैसे बढ़ेगा हम क्या करेंगे इसको सॉल्ट करते हैं अभी जैसे हम लोगों निइ क्या था तो पहले x square था इन तीनों से multiply, फिर 5x का इन तीनों से multiply फिर 8 का इन तीनों से multiply, ठीक है न? तो चलिए multiply रहें हैं, y is equal to है यह y is equal to चल रहा है, यह तो आप यादी रखिएगा, अच्छा, तो कितना हो गयागा, देखो x square का प्चो इन तीनों से करते हैं, तो X2 का इस्से करेंगे? X3 से तो कितना आएगा? X5. okay, ये फिर X2 का 7 से करते हैं, तो कितना आएगा? 7X3. फिर X2 का 9 से हुआ तो आगया 9X2. okay, जिलिए, अब मैनस 5X से करते हैं, इसका मैनस 5X इंटू X3o, तो कितना आएगा? प्लास एड एक्सक्यूब 877, 56x, 8972, ठीक है? इतना समझ भाए है? अब देखो बच्चो, आम इसको solve करेंगे हैं और यह अर्चर आएगा, ठीक है? चलिए. आप फिर से इसमें देखो बच्चो, जो भाई-भाई है ना, उनको एक पास लेकिगो, तो कौन है भाई-भाई? देखो, x की पाउर 5 का तो क कंदरा हो गया, फिर देखो, x की पाउर 4 भी है, अच्छा, यह रहा, तो इसको पहले लिख लो, इसको लिख लो, इसको लिख लो, आट, सार, पंदरा, x की पाउर, फिर देखो, 9, यह रहा है, और यह 35, यह भी x काउर बच्चा, तो देखो, 35 में 9 माइनस करो, तो माइनस करते मों कितना आएगा? 26 x स्कार, बात समझ भाई है कि नहीं? अच्छा, उसके बाद में देखो, और है, इसको रहा लगन है, फिर क्या है, सिर्फ x वाला बच्छा, तो 56 x और 45 x, तो 56 मानस 45, 11 x, फिर लास्त बच्चों इसको बच्चों बचा सरी की 2, ख्लेर, अब देखो तुच्छों में जाने कि डिफरेंसीट करना है, इसको डिफरेंसीट बोच साइट विगा, आप इसको 54 आगया है, फॉर फाइग्स गा, 20 X क्यूज इसमें देखो, 3 आगया है थो, 3 फाइग्स गा, 15 3 गा, 45 X स्कायर हो गया, यहां में देखो, 26 इंटी 2, 52 X है ना, यह माने से 11 X ने लेगा, तो चेक करो, यह देखो, पहले सॉन किया था, अभी किया ही आया, तो आप से 12 से आए, हाई अना, ठीक है ना, अच्छा, आप बच्छों क्या कर रहा है, 3rd में, 3rd इसका पाट के लिए हमको इसको log, log अरे थम, differentiation करना है, ठीक है, ठीक अच्छों, तो यह समझना है रहा, कैसे किया, चलिए, आप बच्छों, log से कैसे करेंगे, ना, log से करेंगे, तो भी हमारा answer यह लिए आएगा, चलिए, लॉक से करते है, तो सबसे पहले तो पताएगे, बच्छों, यह y is equal to, चल रहा है, ना, y is equal to x square minus 5x plus 8, and x cube plus 7x plus 9, ठीक है बच्छों, तो हम क्या करेंगे, taking log both sides, दोनों side में log ले लेंगे, taking log both sides, तो जैसे बच्छों, log लेंगे, तो तो यह से हो जाएगा, log y, तो यह कितना आएगा, x square minus, sorry, इंदर भी log आजाएगा, log x square minus 5x plus 8, and x cube plus 7x plus 9, ठीक, अब अच्छों, लोग की प्रपर्टी में लेंगे, तो यह प्लस में हो जाएगा, अलाग अलाग, तो इसको ऐसे लिए सकते है, log y is equal to, log x square minus 5x plus 8, यहाँ में आ जाओ, plus log x cube plus 7x plus 9, ठीक है, इतना समझना है, अब बच्छों, इसको अराम से डिफ्रेंसियेट कर सकते हैं, लिख लेते हैं, डिफ्रेंसियेट बोट साइड विद रिस्पेक्ट तो x, ठीक है, अब बच्छों कैसे करेंगे, है ना, सबस्के है, तो देखिए बच्छों, इसका कितना हो जाएगा, log y का, यह तो हो जाएगा, 1 upon y, dy by dx, ठीक है, अच्छा, इसका करेंगे, तो कितना हैगा यह, 1 upon, यह पूरे में अलेगा ना, log x का, 1 upon x, तो यह अपॉन में अलेगा, पूरा, 1 upon x is square, minus 5x plus 8, अच्छा, दुबारा से इसका करेंगे, तो x is square कितना हो जाएगा, 2x, और minus 5x का, अभी निसी का, minus 5, 8 का तो 0 हो गया, ठीक है, चले, यहाँ भी आते हैं, ठीक है, कितना है ना, 1 upon x cube plus 7x plus 9, और दुबारा से करेंगे, x cube का तो जातना हैगा, 3x square plus 7, ठीक है ना, और 9 का तो 0 हो गया, अच्छा, आप देखो पर चुट, dy by dx, तो यह वाही दर आएगा, वाही दर आएगा, औ 2x minus 5 upon x square minus 5x plus 8, और plus 3x square plus 7, x cube plus 7x plus 9, ठीक है पुच्छो, अच्छा, आप ध्यान से करेंगे, यह पुपी हो गया ना, आगे देखें क्या करते हैं, इसको समझते हैं, अब आप ध्यान से दिखेंगे, पुच्छो, हम क्या करेंगे, यहाँ पर यह वाही की वाही गूप करे यह है, यही function माना था, तो यह लिख लिखेंगे, तो यह कितना हो जाएगा, dy by dx is equal to, y तो यही पूरा है, तो लिखो यहाँ का, x square minus 5x plus 8, और यह कितना है, x cube plus 7x plus 9, ठीक है रोगी, अच्छा, फिर देखो, यह पूरा आ जाएगा, तो देखो पुच्छो, उसको solve करें, अ तो इन दोनों का अच्छे हैं, नहीं आएगा, इसको लिख लिख लता हूँ, x square minus 5x plus 8 and x cube plus 7x plus 9, ठीक, तो लोगो यह से multiply होगा यह से, तो 2x minus 5 का इससे multiply होगा, तो यहाँ को लिख लिख लते हैं, 2x minus 5 into x cube plus 7x plus 9, ठीक है ना, और यह से multiply होगा, तो इसको भी लिख लोग, 3x square plus 7, और यह कितना है रहाँ, x square minus 5x plus 8, ठीक है ना बच्छों, अच्छा आप लिख लिख लोगो, यह पूरा, यह पूरा कट, है ना, same to same, कट हिया, multiply मता, तो बचा कितना, dy by dx is over 2, तो यही बचा होगा, यह दिख लोगा, यह दिख लोगा, यह दिख लोगा, यह दिख x minus 5, x cube plus 7x plus 9, plus 3x square plus 7, x square minus 5x plus 8, ठीक है, अब ध्यार जोगो, इतो बिल्टो ऐसे बने है, जैसे भी इनके लगाया था, है ना, और इसको solve करेंगे, तो यह दिख लोगा, आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, तो चाहिए, इसको solve करते हैं, तो बच्छों इतना होगा, dy by dx, तो पेरe 2x का int2 भी इतना होगा, अभी देखो मैंने करके बताया चाहिए, तो 2x का int2 से करेंगे, तो कितना है गाए, तो 2x की पावर 4, फिर 2x सेंग्जा, 14x square, फिर 2x सेंग्जा, 18x, वह रहारा रहा है, तो से int2 का किया है, बारी बारी से, पिर –5 का int2 से करू, तो माइन माइनस 5 xq, माइनस 5 xq, 5 7 z 35 x, है ना, यह समझ़ गार है, फिर माइनस 5 xq 9 करो, तो माइनस 45, ठीक है, चलिए, इसकी कहानी गतम, यहां पे आते है, 3 x square 9 किलों से करते है, तो 3 x square x square से करोगे, तो 3 x की बावर 4, फिर 3, 5, 15 xq, एंड 3, 8, 24 x square, है ना, यह समझ़ गार है ना, इससे की है, 3 x की बावर 4, 3, 5, 15 xq, फिर 3, 8, 24 x square, फिर 7 x square, तो 7 x square, फिर 7 x square, फिर 7, 5, 35 x, और 7, 8, 56, क्लेर, अब देखको बच्चो, इसको solve कर लेते हैं, राम से, तो भाई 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 का है, यह रा, भाई और इसका भाई, यह रा, तो 3 और 2, 5, 5 x e power 4, अब पावर 3 बावर रिखो पाएं, यह रा, और यह रा, तो 15 और 5, यह भी हो गया, 20 x cube, ठीक है, अब x square लाते हैं, यह रा x square बावला, और कहां पहें, एक यह रा, x square बावला और एक यह रा, कि, तो इन तिनों को जोड़ो लो, 14 और 7, 21, 21, और, sorry, 14 और 7, हां, 21 हो गया, 21, और, 24, 25, 24, 45 हो गया न, यह, तो यह हो गया, 45 x square, फिर दिक्रा में चलो, चो सिर्फ x और पाइं पाइं पाइं, तो यह रा, और यह रा, यह रा, यह र 35, 55, 70, minus का, और minus के 70, 18 में सरो तो कितना आएगा, plus, sorry, minus का, 52 x, आएगा कि नहीं आएगा, है न, भाई, देखो, बहुत चीज तो है, अचा, फिर ठीक्रा मिचले, लाज में च्छो सिर्फ नम्मर बच लाए, minus 45, और minus 56, यह minus का 56, 7, 8 जा, plus, sorry, 56, ठीक है न, अचा, तो अब अचा, अचा, 56, minus 45, तो यह कितना आएगा, plus, आएगा, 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 यहीं चीज आएगा, तो यहीं चीज आएगा, तो हर बात, तीनों बात में चाहिए, पात समझे रहे हैं, तो इसी तरह समझे कोशिद करना है, ऐसा कुछ नहीं की जॉब को नहीं आएगा, mathematics आएगा, पड़ो, ऐसा कुछ नहीं जुब ही आएगा, ठीक है, बाकी tension क्यों लेते हो, हम है राएगा, चले एचा है, तो अपी कीजे, next question पर आते है, 18 number question देखते है बच्चो, यह भी बिल्कुल question number 17 के जैसा ही है, ठीक है, हमें यह करना है, देखो, कह रहा है कि u, v, w, w, our function of x, ठीक है, तो हमें show करना है, हमें यह चीशीot प्रूफ करनी है, ठीक है, थीक है, दिखो कैसे करते हैं, दो आप्वो करना है, पहला अब भुक बढ़ियों उसने क्या कर factories rule I am. पहला हमें, भी बच्छो, प्रोड़ोँ लगा करना है, एसा को प्रूफ कर लेती है, कोई तो दीवाइब लेस करना है पहला किया करना है प्रोडेक्ट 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 प्रो और यह हो गया second function, अभी ठीक है, ऐसे बना दो करें, आपको बच्छो स्को करते हैं d by dx, तो क्या कहता है product rule, first function, first function लिखे लो, uv, first function, d by dx, second function, तो बच्छो, w का d by dx करेंगे, तो कितना आएगा, dw by dx, आएगा, आया ना, तो यह हो गया, dw by dx, ठीक है, first function, d by dx, second function, फिर second function, second function है w, और d by dx, first function, तो बच्छो, uv का हमें d by dx करेंगे, तो कैसे होगा, इसमें फिर से product rule लगेगा, लगे रखेंगे, नहीं लगेगा, तो product rule लगाएगे, तो चितना आएगा, uv में, तो देखो, first function, d by dx, second function, तो यह होगे d by dx, और second function, d by dx, तो यह कितना हो जाएग बच्छो आपका, ठीक है, अच्छा, आप, इसको आपके solve कर लेते हैं, तो इसको solve करेंगे बच्छो, तो यह तो ऐसे रहेगा, uv, dw by dx, अच्छा, देखो, आप w को लगे मैटिप्लाइ करों, तो w का u से मैटिप्लाइ करेंगे तो कितना हैगा, uw, d by dx, और फिर w का v से करो कितना हैगा, w, v, du by dx, ठीक है, चक्रो ध्यान से यही लारा ना, देखो, क्या है, u, v, dw by dx, आ रहा कहीं, u, v, dw by dx, फिर uw, dw by dx, देखो, uw, अरे वो एक ही साथ लिखा हुआ है, प्रेटिक लाइटर के लिखलो, कोई दिक्कत नहीं है, dv by dx, फिर uw, dw by du by dx, ठीक है, आगे रह ऑगा, तो पहला तो किस से किया? प्रोडेक डूव्स से किया, समझाहिए ने अच्छा से, और यही कोश् should की吃 से करना है, लोग से करां ठीक, चैक, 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 अच्छा, इसको पापी लिखे और लोग लोग से करते है, तो लॉग से करेंगा तो भी यही ब्रूफ करना है, ठीचे बाई चलिए प्रूफ करते हैं देखो बच्छों ध्यान से लगो हम क्या लिए इसमें ऐसे लिख लेते हैं यह दियारा फंक्शन हमारा यूवी डगडू तो हम दोनों से लिए में लॉग ले लेते हैं इधर भी लेते हैं लॉग और इधर भी लॉग यह दो आप ऐसे लिखो य इस उबर टू यू दी डगू अब यह ठीट है पास्वर जागी अच्छा आप ध्यान से लिखो हम जब करेंगे इसका डिवेट इसमें दालेंगे तो यह कितना अजाएगा यह से हो जाएगा इसमें दोनों से लिख लेते हैं जी लोग की प्रपर्पर्टी लगाते हैं यह मॉर्टीप्लाई में है जी लोग की प्रपर्पर्टी होगी ऊसे प्लस कर बन जाएगा तयासर यूंसर उजातधा लोग यूइक इसको अग्ले से बेम लिख तो ये हो गया है, डजो लोग यह रायल गा 1 upon y dy by dx ठीके अच्छा इसा गरेंगे कि रायला यह रायला पच्छो 1 upon u du by dx आया ना यहां पे आते हैंगे कि रायला गार 1 upon v dv by dx यह रायला 1 upon w dw by dx ठीके रायला यह रायला 1 upon u dw by dx ठीके इतना समझ राया अच्छा अब ध्यावर से रहो इसमें आप एकाम करते हैं रच्छों y को बेरेस देते हैंना तो y धर आएगा यह रायला यह रायला गया और यह कितना हो रहागा 1 upon u dw by dx plus 1 upon v dv by dx और यह 1 upon w dw by dx ठीके रहें चलिए इसको कफी कीचे आप बड़ते हैं अब देखो बच्छों आगे एसमें क्या रहें हैं हैं वाई वाई दी डी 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 ओ थेखह रहें हैं यहां प्यांसे हैं यह अंदर कितना हैं 1 upon u, du by dx, 1 upon v, dv by dx, 1 upon w, dw by dx, ठीक है, ख्लेर है समझ में, आच्छा बच्छो अब यह क्या होगा, इन तीनों से मिल्टिप्लाई होगा, इधर भी, इधर भी, तो मुल्टिप्लाई करो, तो देखो यह से एफ्टू से माल जाएगा, d ви by, भाई, यू,व, को इससे मल्टिप्लाई होगा, तो बगो यू से उ कट जाएगा, क्या बचएगा, भाई, इसको मुल्टिप्लाई करो, तो कितमँ होगा, यू से उ KapT Pacific, अनुव खम होगा, तो फो यू से ए, भी था था, थीक है, यह भी, V से भी खतम बढ़ाएगा कि इपना पचाएगा? U W U W D V Y D X और यहां पर देखो W से W खतम बढ़ाएगा कि इपना पचाएगा? U V D W Y D X चेक करो ध्यान से यह प्रूव करना था है ना? यह आना था ठीक है न बच्छो? बात समझ में आनी कि नहीं आывать यह एक्ससाइज तो आपकी भट में गया है मैं इसक्राहँ आपको अच्छेस समझ से आफेगा होगा चर्म में करना रहा था तो बच्छो यहां तेक्या आप कीस्टम करों में प्रैक्टेस क्लियर है उसके बाद हम लोग नेक्स लेक्चर में आभी एक्ससाइस केंटीन हो करते हैं ठीके अच्छा जो मैं बता रहा हूं सब समझ में आता ना वोगों को पक्ता ना तो ठीके बच्चों अब फिर आभी अच्छे से पढ़ाई कीजें और अच्छे अच्छे माक्स लहें हैं ओके थैंक यू